वो सिर्फ ये है, इतना सा आपकी डिग्गी में फिट हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, जहां आज मैं बात करूंगा कि भैया अगर आपके पास में wagonr है, कोई भी गाड़ी हो, वैसे आप किसी के अंदर भी Bed क्रिएट कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास wagonr cng है तो उसके अंदर Bed सिस्टम कैसे क्रिएट होता है। अब आप कहीं भी ट्रैवल करो, अगर आपके पास में wagonr cng है भी, CNG का सिलेंडर होने के बावजूद भी इसके अंदर छः बाई चार का एक बहुत शानदार Bed बनता है। तो बिना किसी तरीके मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो Bed सिस्टम कैसे क्रिएट होता है और मैंने किस तरह से अपने कटिंग करके जो है उस छोटे से सिस्टम को बनवाया हुआ है। फिलहाल मैं सबसे पहले अपनी जो ट्रे है इसको हटा देता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपको चीज़ों को दिखाने में थोड़ा सा रुकावट पैदा करेगी। फिलहाल आप देख सकते हैं एक फट्टा है, इसका क्या यूज़ है ये मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन मेरा जो Bed सिस्टम है वो सिर्फ ये है, इतना सा आपकी डिग्गी में फिट हो जाता है। और डिग्गी में फिट होने के बाद आप इसको आराम से जो है इससे Bed सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होगा। फिलहाल सबसे पहले तो मैं इस ट्रे को बाहर रख देता हूँ और इसको कहाँ लगाएंगे Bed सिस्टम क्रिएट होने के बाद वो भी दिखाता हूँ। पहले इसको करते हैं, अपनी सीट्स को गिराना है हमें, दोनों सीट्स को आप गिरा देंगे। दोनों सीट्स को गिराने के बाद में आपके पास में क्या है मैं आपको दिखाता हूँ आगे चल के। आपको एक सपोर्ट क्रिएट कराना है जो है कुछ इस तरीके का, इस तरीके का सपोर्ट आपको क्रिएट कराना है जिस मतलब जिसके ऊपर ये Bed सिस्टम जो है पूरा का पूरा रखा जाएगा। तो ये आपने क्रिएट कराया, इसके बाद में बस आपको इसको अनफोल्ड करना है। मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाता हूँ और आप यकीन मानिए आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो के अंदर। और अगर आपके पास भी wagonr है तो हंड्रेड परसेंट आप जो है इस Bed सिस्टम को बनवा देंगे। कुछ भी नहीं करना, बहुत ही छोटा सा काम है। आप इसको ऐसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में यहाँ रखें और जो हमने सपोर्ट बनवाया था आगे, इसको उठाकर उस सपोर्ट के ऊपर आपको रख देना है। बस ये हो चुका Bed सिस्टम क्रिएट, बन गया ना पूरा Bed. अब ये देखें हमने जो ये फट्टा लगाया था, अब आपने देखा होगा यहाँ बीच में एक छोटा सा गैप है। मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि अकेले हूँ तो मुझे खुद ही जो है सब कुछ दिखाना पड़ेगा। यहाँ जो आपको छोटा सा गैप दिखाई दे रहा है, अब ये क्या है, ये इसलिए बनवाना पड़ा क्योंकि यहाँ पर हमारे पास टायर होता है, तो टायर की वजह से जो है स्पेस मतलब ये डिग्गी के अंदर आ नहीं रहा था। अब क्या करेंगे हम इसके बाद में इस फट्टे को यहाँ रख देंगे और इसके नीचे कुछ यहाँ इसको सपोर्ट देने के लिए हम लोग मतलब कुछ पत्थर या लकड़ी का टुकड़ा कुछ रख देंगे, तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा पूरा फ्लैट Bed. ये हो चुका ओवरऑल सिस्टम। इस तरीके से छः बाई चार का Bed तो क्रिएट हो जाता है, लेकिन यहाँ ये भी नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर गद्दा डालने के बाद में कैसा होता है। ये आपको लगाना पूरा पड़ेगा। आप देख सकते हैं कुछ ये आपका सिक्स बाई चार का Bed जो है यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इससे अलग हमारे पास में है दो कुशन्स, अपने कुशन लगाएंगे और इसके बाद में आपको मैं लेट कर दिखाता हूँ कितनी शानदार Bed सिस्टम जो है क्रिएट होता है। आप आराम से इसके अंदर छः बाई चार, ये देखिए पूरा फ्लैट बंदा जो है आराम से सो सकता है। फिलहाल ये हो चुका है बेड सिस्टम क्रिएट। यहाँ इस तरीके से आप बैठना चाहें, आराम से चाय वाय नहीं पीना चाहें तो भी आपके पास में स्पेस है, आप आराम से यहाँ बैठ के चाय भी पी सकते हैं, आराम से अपना तसल्ली पूर्वक जो है काम कर सकते हैं। और उसके बाद में आराम से सोइए, रात गुजारिए, जिससे यह है कि भाई आपका तकरीबन जो तीन चार हज़ार रुपये है वो बच जाता है। फ़िलहाल मैं आपको दिखाता हूँ आगे से कि आप इसको ट्रे को कैसे एडजस्ट करेंगे। इस तरह से बनेगा भाई। अगर आपके पास में ये ट्रे भी है तो इसको आप यहाँ पर रख सकते हैं, यहाँ पर रखिए इसको, रात को सो जाइए। अब ये हो गया टोटल आपका बेड, पूरा सिक्स बाई फोर का बेड, बहुत शानदार तरीके से देखिए पूरा बेड जो है यहाँ पर बन जाता है सिक्स बाई फोर, और आराम से दो बंदे लेटते हैं भाई साहब, बहुत आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं है इसके अंदर। और हाइट भी देखो बहुत ज़्यादा है, वो सामान आपने उधर रख दिया और आपका जो ट्रे है, मतलब जो ऊपर की ट्रे थी वो आपने यहाँ रख दिया, ऊपर से आपका क्रिएट हो चुका है बेड। और ख़ास बात दिखाऊं तो यहाँ देखिए भाई साहब, ये CNG है, आई बिलीव आपको दिखाई दे रही होगी। CNG के बावजूद भी इसके अंदर इतना शानदार बेड बनता है जो कि काबिल तारीफ़ है। कहीं भी जाओ और खूब सारा पैसा बचाओ, जो कि आपको कहीं पे दूसरा कोई मतलब दूसरी कोई गाड़ी ऐसी प्रोवाइड नहीं करती CNG में, खासतौर से अगर आपके पास CNG है तो ये बेस्ट है। तो दोस्तों आई बिलीव कि आपको जो ये सिस्टम है बेड सिस्टम ये पसंद आया होगा। मैंने बहुत मेहनत से आ, मतलब ये बेड सिस्टम क्रिएट किया था और सोचा क्यों ना क्यों इसका फ़ायदा आप सभी लोगों को मिले, जितने भी लोग मतलब camping करते हैं, ट्रैवल करते हैं, उसके अकॉर्डिंगली मैं समझता हूँ भाई साहब ये जो बेड सिस्टम है ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। अब आप सर्दियों के अंदर कहीं भी ट्रैवल करो, कहीं भी कहीं भी ट्रैवल करेंगे वहाँ पर ही आप इसका फ़ायदा जो है उठा सकते हैं। अब मैं हूँ फ़िलहाल दारचा और केलोंग से आगे थोड़ा सा, और यहाँ पर भी मैंने इसी बेड सिस्टम क्रिएट होते माइनस ट्वेंटी के अंदर अपना सर्वाइवल किया है। बहुत शानदार मज़ा आया, बहुत बढ़िया camping में कोई इशू नहीं आता मेरे पास में। माइनस फिफ्टीन का जो आ, आपका सेटअप होता है सोने वाला स्लीपिंग बेड वो भी है, उसके अकॉर्डिंगली इसी बेड के अंदर मैंने सोया, बहुत बढ़िया फील रहा भाई। मेरे कम से कम दो तीन हज़ार रुपये बचे और मैं अभी तक जितनी भी ट्रिप के अंदर सोया हूँ सब अपनी गाड़ी के अंदर ही सोया हूँ, सिवाय एक दिन को छोड़ के, क्योंकि वहाँ पर केलोंग में क्योंकि वहाँ वॉशरूम का थोड़ा सा इशू हो रहा था। लेकिन इस गाड़ी का एक ये खास बात तो देख ही लिया आपने, लेकिन इससे अलग और चीज़ मैं बताऊं तो माइनस ट्वेंटी के अंदर भी फर्स्ट सेल्फ स्टार्ट ये गाड़ी हुई थी। पूरी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी आई बटन पे। बहुत शानदार परफॉर्मेंस यार गाड़ी की रही है यकीनन, और बेड सिस्टम तो वो अनबिलीवेबल है, वो माइंड ब्लोइंग है। फिलहाल वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने सभी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ, और ऐसी और मज़ेदार वीडियो आपको मिलती रहेंगी। और वैसे भी अब तो लगातार Ownership reviews और वॉक अराउंड्स भी जो है चैनल पे आ रहे हैं, तो जल्दी से बस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने सभी फैमिली फ्रेंड्स के साथ। धन्यवाद।